बहुत बार हम पत्रकारों से का जाता है कि आप असली सवाल तो पूछते नहीं हैं तो अब किसी की नजर में कुछ असली है, किसी की नजर में कुछ असली है, किसी की नजर में कुछ असली है, किसी की नजर में किसी तरह की नेतागरी असली है लेकिन सवाल कौन से असली होते हैं, वो किस अंदाज में पूछे जाने चाहिए, वो तो कभी भी बता सकता है, और कभी हमारे चैनल पर बताते हैं, नेताओं को लपेटे में लेते हैं, और आज भी लेंगे. लपेटे में नेता जी, चौपाल एडिशन, हमारे साथ मौझूद हैं, इटावा उत्तरप्रदेश से कभी गौरव चोहान, क्योंकि मुम्बई में हैं, चौपाल, तो मुम्बई से हमारे साथ मौझूद हैं, नवनीत हुलड़ जी, और पुने से हमारे साथ सुनील साहिल साहब हैं, इन तिरों का हम स्वागत करेंगे. पीजेपी से हमारे साथ गुपाल अगरवाल जी हैं, जो लपेटे में लिए जाएंगे, कई बार हमारे चैनल पे पहले भी लपेटे में लिए जा चुके हैं, हमारे साथ एंजेपी से नवाब मलिक साहब हैं, स्वागत है आप दुनों का, मैं आउंगा नीचे आपके पास, लपेटे तो यहां से आएंगे, एक नियम है कविता का, नियम क्या, हम देख रहे हैं यहां पर, जिस तरह का रिस्पॉंस आ रहा है, कवियों ने मुझे बुला कि हम साब बहुत डर रहे हैं, बड़े वी आईपी लोग बैटे हैं, तो कविता सुनने के लिए, कविता अच संदाय तो और ज्यादा जोर से बजाईएगा, क्योंकि वो कवियों को सिगनल जाता रहता है, तो शुरू करते हैं, लपेटे में नेता जी हमाँ साथ एक और खास बैमान भी जुड़ने वाले हैं, जिनके तस्वीर हमने भी कुछ दिर पहले देखी ती, यह तो असल में न मोदी जी ने 15 लाग देने का वादा किया था, पूरा नहीं हो पाया, बहुत से लोग मोदी को कोस्ते हैं, मैं कभी होने के नाते एक दर्ष्टी से सोचता हूं कि नहीं, उनका दोश नहीं है, वो तो देना चाहते हैं, लेकिन होता क्या है, सुनिएगा, कि कोई तो भूका, कोई तो भर पेट खाता है, कि कोई तो भूका है, कोई तो भर पेट खाता है, सब को है इंतजार की कब माल आता है, और जैसे ही, जैसे ही मोदी देने होते हैं, पंद्रालाख, कोई ना कोई पैसे लेके भाग जाता है, कोई ना कोई पैसे लेके भाग जाता है, अब क्योंकि पूरा वादर्वन ऐसा हो गया है नेता जी आ गया है स्वागत स्वागत जी को मैं नमस्कार करता हूं और चार पंतियों से शुरुवाद करता हूं कि नेता भाशन देकर आया आकर नौकर पर गुर्राया मैं आया हूं थका थकाया पैर दबाओ राम लुभाया नेता भाशन देकर आया आकर नौकर पर गुर्राया मैं आया हूं थका थकाया पैर दबाओ राम लुभाया राम लुभाया बोला मालिक एक जरूरी बात बता दू भाशन से तो गला थका है अच्छा है अच्छा है धन्यवाद क्योंकि पूरा वातरवन ऐसा हो गया है तो मैं एक गीत से शुरुवात करता हूं और देखो जी हमें आदत है तालियों की साथ तो तालियां बीच में बजाते रहिएगा मैंने गलत कह दिया क्या है कि पसंद थो बजायाँ यह तो पसंद आ रहे है लोगों का आयगी पसंद भी क्या है अभी जो मैंच परैट है अम लोग ईबड़े खतरनाक प्राणी है कभी जोह निबड़ा खतरनाक प्राणी होता है मुझे आद है जो तुने लंबी और बोरिंग कविता सुनाई कि एक शोता की डेथ हो गई निपड गया वो तो उस पर हत्या का केस चला तो जज ने कहा नीच कवी तुने इतनी लंबी और बोरिंग कविता सुनाई कि एक शोता की ही डेथ हो गई तुझे मृत्युदंड दिया जाता है तेरी को आखरी ख्वाईश हो तो बता वो बोला वही रचना मैं आपको सुनाना चाहता हूं तो वो मुझे पूरी याद है इसलिए आप मीठी-मीठी तालियों से मेरा साथ दें मीठी ना हो तो खटी भी चलेंगा राजी बैस सुनिये चुनाव आने वाला है इसलिए पढ़ता हूं कि आ गया चुनाओ यार घंटी तो बजाओ यार टन तन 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 आ गया जुनाओ यार घंटी तो बजाओ यार टन तन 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 सोई हुई जनता है कोई तो जगाओ यार टन तन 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 नेता ऐसे आए जो माल नहीं खाए, नेता है से आए, जो माल नहीं खाए, ना उची उची फेके तो गंगा हम नहाए. पंती देखना, दन्यवाद. तो बजाओ यार टन तन तन पंतियां देखें ब्यंग देखें कि देखो इनको जानो चोर हैं ये सब पुराने आता है जब इलेक्षन आ जाते हैं दुम हिलाने कमल हो पंजा हो जाड़ू हो यहाथी सब है धोके बास कोई नहीं जनता का साथी तो उसकी मान जाओ यार खाओ ना किलाओ यार टन तन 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 बजाओ नहीं तो इतन तन में साम बितातूंगा मैं धन्यवादम साहिल आप सभी को प्रणाम करता हूं मैं आप सभी को पूरुन आश्वाशन देना चाहता हूं कि आज मैंने कोई भी कविता रोटो में पैंसे नहीं लिखी है पूरा देश आज मोधी को कोस रहा है नीरो मोधी को आज है वाशे दूसरे मोधी की चवी भी कुछ अच्छी नहीं रही ललित मोधी के अच्छा होगा न अब जा इस बाली उमर में मुझे पाकिस्तान दर्शन का कोई शोक नहीं अच्छा बाली उमर में यह भाजवावाले पता हुआ नी वाइशाब यह क्यों कहते हैं कि आजकल तो वैसे भी भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा है ललित मोधी जी गए वीजे मालिया जी गए अब नीरो मोधी जी गए तो बड़ा अच्छा है कि देश का सरदार ने चोकसी का वादा किया था हमें मेहुल चोकसी मिल गया अच्छा है अच्छा है सुनील देश के सरदार ने पुराने वाले ने नहीं वाले यह यह भी बेढ़त है सर आपसे कोई लिए ने देना यह आफ – और से कोई किया था हमें मेहुल चोकसी मिल गए देश लूटने वालों को कोठरी का वादा किया था हमें कोठारी मिल गए यह ना दूसरों को खाने देते हैं ना खुद खाते हैं यह कमल का फूल वाले कमाल का फूल बनाते हैं यह कमल के फूल वाले कमाल का फूल बनाते हैं गोपाल जी लबेटी जाते रहेंगे या कुछ कहेंगे भी यह वाल है को गीनों ने अक हिदा टबाने वाली बात कर गई तो एक भ्याम ने सुना था कि अशने ने कहा कि भई मैने आपके छी को कि पैव पैर दबाए तो नेका मारा तो जाबराबर हो गए उने जाब बाइवा यहां तक मोधी सरकार की बात है पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो क्रोणी कैपिटलिजम में जो देश के पैसे लेके बैंकों के भागे थे यह दबाये थे उन लोगों को सरकार सामने ला रही है और आज की डेट में पूरी जो प्रक्रिया है उनसे रिकावरी की उनके साथ उनक इनके प्रॉपर्टी को कंफिस्केट करें रिकवरी पे आपने कल जितने भी आप जिसकी बात कही है नीरव मोदी के आपने 810 कारे कल जब की हैं तो मैं कह रहा हूं कि सरकार तो चल नहीं रही है आपने सुझे चलो कारी चला लो अइसा है सारा बावाल जो है न सर्नेम का हो रहा है और कुछ नहीं मोधी जी कहते थे HER कि हो क्या रहा है सर्नेम सर्नेम का संकति देश眠ा 9 को दिनना खाने दूंगा ना खुद खाने वाले मोदी which वाद पकड़ाने वाले मोधी और समझ नहीं आता है पैसा आता है या जाता लाने वाले भी मोधी ले जाने वाले मोदी अब यह चेथैann तो लाल जी बेठें जब हम था पूंजरत में फिक में भी कोई खड़ा हुआ था लेकिन आज उनका इंकलाब सड़कों पर पसरा पड़ा है बिल्कुल दरना दे रहा है इंकलाब आधी रात के कुटाई हो रहे यह साथ अच्छा ताली बजा सकते हैं आप क्योंकि लगता है आमात्मी पार्टी का कोई है नहीं आपे तो काई को पुरा मनने का तो तीवी पर सुन रहे होंगे आमात्मी पार्टी के लोग तो सुने गौरव चोहान कह रहे हैं दिल्ली में तुम आये थे जाडू लेकर हात फैलाया बस रायता रोज किया उतपात मुख्य सचिव को कूट दिया है तुमने आधी रात होए हद कर दी आपने हद कर दी आपने हद कर दी आपने हद कर दी आपने और कैसे आप थे पहले तो तु फिर तुम हुए फिर आप हो गए पहले तो तु फिर तुम हुए आप ऐसे मत हो जाना चेतू लाग जी है काुट पहले तो तू फिर तुम हुए पिर आप हो गये जनता ने दिया बोर्ट सब के बाप हो गए और अधकारी घर बुला के सब मिलके पीटा है अब आपके विबायक सडख छाप हो गए अब आपके विदायक सडख तो आप वाले कह रहे थे कि उनकii सरकार को घिराने की साजिश है ठीक और रहे हैं उनको घिराने की जरूरत क्या है कि यह भाजबा कह रहे थे कि राम जिल आएंगे इनको मैं बता दूं केजरिवाल जी दिल्ली में गुप्त वंच ले आए हैं हमारे कभी कुल के कभी डॉक्टर कुमार विश्वास को गजब के अताली तो बज़ी भी नहीं है यह यह तो कह रहा है जिन दो लोगों ने बजाई उनके चलन चुलूगा मैं हमारे कभी हिर्दों में भी है केजरिवाल जी गाना गाते हैं ना कि इंसान का इंसान से है भाई चारा कितना ठीक है पहले वो इंसान को भाई बनाते हैं फिर चारा बनाते हैं तो जो उन्होंने अभी आदी रात को बॉक्सिंग की उस पर दो पंक्तियां केजरिवाल जी अपने किक करेंगे केजरिवाल जी अपने विधाईकों की भलाई कुछ उस तरह करेंगे हम संदा तो मिल नहीं रहा अब compiled जी अपने विधाय को के bouncer सपलाई करेंगे कि इससे पहले सेशन में जेटुलाल जी जब आप नहीं थे तो भाजप और शिवसेना के लोग बैठे थे और एक गीत के दोनों दूले बने हुए हैं कौन चढ़ेगा घोडी देखना पहली लाइन से जुड़ जाना के दोनों दूले बने हुए हैं कौन चढ़ेगा घोडी और ना टूटे ना जुड़े भाज पाशिव से ना की जोड़ी हो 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 तू भी गा हो हो दोनों दूले बने हुए हैं कौन चड़ेगा घोड़ी अर ना तूटे ना जुड़े भाजपा शिव से ना की जोड़ी हो पंतिया देखना जिसको देखो टांगे उची रखता है और जिसको देखो वो मौका ही तकता है और जिसको देखो टांगे उची रखता है जिसको देखो वो मौका ही तकता है यह खिचड़ी तो बेमेल बनी इसमें तो रही है तना तनी हम और तुम क्या कर लेंगे जब राम मिलाएं जोड़ी हो अरे हो पंदियां देखना के इसको चिंता है के छूटे ना सता बाजपा वाले जी हाँ आप भी सुने के इसको चिंता है के छूटे ना सता और वो इस ताक में काटू इसका कैसे पता के इसको चिंता है के छूटे ना सता और वो इस ताक में है काटू इसका पता दोनों ही बड़े सयाने हैं दोनों ही बड़े सयाने हैं बस कुर्सी के दिवाने हैं अरे घोडे ने क्या मर्जी से कभी हरी घास है चोडी हो हो भी उच्फ़ जाए शुका नमरीद भाई आपने घ्रण पर द्यानन आए अच्छा इंधी अच्राइए अच्छा अधी अध्यास अध्याश्य प्रूद एसे बात निए आधि यह चोड़ रहें उनको नहीं क्या करा रहा है शिवसेना ने देखें ये तो शिवसेना को बत साथ पखड़ा है उनको पूरी तरह से उनके साथ रहेंगा जब तक उनका उत्हान नहो जाए उस रास्ते में जो हमारे साथ है उस राउ उत्देश में उसके साथ है हम जो उस चीज रास्ते को छोड़के चलना चाहते है उनको हम भी छोड़ देंगे, क्या बात है, ये राज ठाकरे के साथ दिख रहे हैं, पवार साब, वहाँ कुछ तो नहीं हो रहा है, राज ठाकरे और पवार साब का जो इंटर्व्यू का कारेकरम था, वो एक सामाजिक संस्थानी किया था, पवार साब ने इसपस्ट कर दिया और अने वाले दिनों में हम कॉंच के साथ गर्ठवदन करेंगे, हमेर क लगता है कि महाराज में राज ठाकरे ह्रदीक पतेल बनने वाले, हैं आपके साथ गठवदन करेंगे, आपका गठवंदन कुछ-कुछ ऐस था नहीं था, षिवसे ना, जी अपका गठवंदन कुछ यहे एक काम पर इनाउंस करते हैं तो दूसरी पाट उसका विरोद करती है। अगर शिव सेना कुछ गहती है तो बीजेपी उस-का विरोद करती है। अगर कोई चाहता है कि हम चत ने खुलें तो ईूसरी पाटी परोट करे है। अगरवान साब आप खूब जोर लगा लो उद्दव था करें जानी बीजेपी तूने मेरी कदर ना जानी जब से है सरकार बनाई बनाई तुमने खाई सिर्फ मलाई मोदी का मेजिक हर जाई हो मेरी एक भी बात न मानी खूब करीमन मानी बीजेपी तूने मेरी कदर ना जानी उद्दव जी को डर क्या है मोदी अमित हैं बड़े सयाने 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 मोदी अमित हैं बड़े सयाने कहीं न लगा दे हमें ठिकाने कहीं न लगा दे हमें ठिकाने तोड़ दिये संबंध पुराने, मैं उद्धव हूँ ग्यानी, मुझको समझो ना अडवानी, BJP तुने मेरी बहुत बहुत धन्यवाद, मुंबई की लोगों बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमने कभी उनके साथ गडवंदन को तोड़ने की ना बात कही है अगरवाल जी आप अगर शाड़ी तीन साल पहले की घटना करम देखेंगे तो गडवंदन भारती जंता पार्टी नहीं सिवसेना से तोड़ा था, हम नहीं तोड़ेंगे यह बोलना आपका गलत नहीं हमने कभी दी तोड़ा जब जो स्टेट इलेक्शन थे अभी तक भी साथ में चाहे गवर्नेंस में लड़े तो साथ में नहीं थे ना आप तब तोड़ दिया तो वो जो कंपल्शन से अंडर प्रेशर पॉलिटिक्स कभी भी नहीं सकती जब भारती जनता पार्टी कुछ पॉलिसी आइडिलोजी और स्टैंड को ल अगरवाल जी ऐसा है कि बीजेपी वो पवदा है जो जमीन पर जड़े नहीं पहलाता तो फुले हुए पेड़ों पर अपनी जड लगा देता है और और जो पेड होता है उसको खत्म कर देता है यही डर लग रहा है सिवसेना को इसले भाग रहा है वो आपके साथ यह तो उनकी अपनी कोई बात होगी आज इतने सालों से 65 साल देश में जिसने वेट किया है आज उसके बाद दौजाचवदा में एक प्रकरता से सरकार आई इतनी पेशेंस के साथ हम राजनिती करते हैं तो अल देश वेट कर रहा था अपने अर वेट कर रहा थ टना पैशनली वे करें वक्त आये तो अपनी राजनेतिक दुकान पे ताला लगा कर नहीं दुकान में सामिल भी हो जाते हो आप में निस्टुलाल जी संग पूरी तरह से जनसंग समात हो गया दूसरे दलों में भी जाते हैं आप वेड़ करते हैं यह ना कहो जैसे जैसे अवसर आएगा उसका लाब आप उठाते यह सब तो सुनते ही रहते हैं सर मैंने कविता चेतुलाल जी जैसे नेताओं के लिए लिए कि इने आप कुछ भी जखते हैं यह यह हर शाक पे जी ना भी लगाएगा तो भी उटाली जाएगा नोर्थीश्ट में चुनाव आ रहे हैं करणाटिक में चुनाव आ रहे हैं तो उस संदर्व में कविता है चुनाव का समय होता है तो टीवी बहस की जाती है आयोजन की ज जाहिएगा कि हवाई परशाद और बेबस लाल दो नेता हवाई परशाद और बेबस लाल दो नेता भारी मत पाने के लिए हलके में गए हलके वालों का मन भारी था अलके वालों का मन भारी था वेबस लाल बोला हमारी सरकार पावर में आई तो उड़ने वाली बस चलेंगी हमारी सरकार पावर में आई तो उड़ने वाली बस चलेंगी हमारी सरकार पावर में आई तो उड़ने वाली बस चलेंगी हवाई बोला ओल्रेडी चल रही है उसे हम बेबस बोला पट्री पे चल भी कहा रही हैं बेबस बोला अपनी छोड़ो हमें वोट दो कुछ इस तरह हम देश का मुकदर समारेंगे एंचे अंब बस चैन्ड पर हुआई जाहज उतारेंगे प्रेक्शन देखिये हम बस चैन्ड पे हुआई जाहज उतारेंगे हवाई वोला हम बुलेट ट्रेन चलाएंगे बेबस बोला क्या बुलेट ट्रेन चलाएंगे क्या बुलेट ट्रेन चलाएंगे क्या जनता को पागल बनाया है हमारे टाइम में लेट ट्रेन चलती थी तुमने आगे बू ही तो लगाया है वाँ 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 हमारे टाइम में लेट ट्रेन चलती थी तुमने बू ही तो आगे लगाया है तुमने सिर्फ बू ही तो आगे लगाया है और व्यंग देखिये साब आपकी तालियां उठें एक श्रोता बोला फेकने के चक्कर में जनता को न जोंकिये घा जंड उससे तो रोकिये इन कभ तक झुलाएंगे ऐसे ही चलाते रहे तो हम więcej हुआ चपल चलाएंगे जह चितु अप प्रदेश में पिजली के बिल कि समस्या थी जो हमेंने पिसले दिनों उसका हल निकाला है अब बिल नहीं आएगा पहले बिजली नहीं आ रही थी ने अभी बिल बहुत काम आने लगा है अब सिर्फ लोग लाइट जब चली जाती है तो मुम्बत्ती और माचिस ढूड़ने के लिए सिर्फ लाइट जलाते हैं और जो 24 घंटे बिजली आती तो उसको काट के मैंने चार घंटे बिजली कर दिया है तो चार घंटे के साब से लोगों का बिल बहुत कम हो गया है लोग काफी खोश हैं अब हलके वाले चेतु लाल जी के पास आये थे तो उन्होंने इन से शिकायत की कि नेता जी करो कुछ सुनवाई हमारे महले में तीन दिन से बिजली नहीं आई नेता जी करो कुछ सुनवाई हमारे महले में तीन दिन से बिजली नहीं आई चेतु लाल जी के दिमाग में कैसी सोच आई है बोले आती भी कैसे बिजली के पा काम है नेताओं का, महगाई के फटके देना, 4 și 5 पर पूरी चौपाल उठ जाए, तालियों से, महगाई के फटके देना सुमृत भाई बेटे हैं, अमीस भाई बेटे हैं, ऊर्लिक्षर पंडी जी बेटे, आपको समर्पित करता हूं कि मैं क्योंकि नेता आपके बगल में बैठे हैं मेहगाई के भटके देना काम है नेताओं का भासड भी बस रटके देना काम है नेताओं को और जनता को तुम बिजली दोगे जनता को तुम बिजली दोगे लक्षड तो नहीं दिखते हैं बिन बिजली के जटके देते हूं, बिजली मत लाओ, नहीं तो आपके शो का टाइटल ही पढ़ लेता हूं एक मुक्तक में, इसके पैसे मुझे देना एड़िस्मेंट के, सुमी जी सुनिये, किस किस से फर्याद करें हर शाख पे बैठा उल्लू है, यही शो का नाम है ना, किस किस से फर्याद करें हर शाख पे बैठा उल्लू है, और जनता किस सत्ता सौंपे सबका करेक्टर धिलू है। शेगे, जब जनता की किसमत में ही बाबा जी का कर लू है, बाद अच्छा, ये चेतूलाल जी, महंगाई कम क्यों नहीं हो रही है, लोग बीज़े पी से पूचते हैं, बीज़े पी ने महंगाई को ही पटा लिया, अच्छा, अब महंगाई बयान दे रही है, अब बीज़े कि तरफ से देरी मुझे नहीं पता लेकिन महंगाई खुद कह रही है महंगाई कह रही है कि थोड़ा सा कष्ट हूँ सुमिध जी थोड़ा सा कष्ट महंगाई कह रही है थोड़ा सा कष्ट हूँ मगर कलेश नहीं हूँ जैसी हूँ ओरिजनल हूँ जूटा भेश नहीं हूँ और तुम चाहते हो धीरे-धीरे खत्म हो जाओं मैं महंगाई हूँ कोई कांग्रेस नहीं हूँ वाँ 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 तरह दो पंक्तियां फिर जे चैतुलाल जी के लिए कहता हूं सिर्फ दो पंक्तियां साब मैं बस इतने में काम कर देता हूं मैं तो कहता हूं कि अभी जेतली जी ने जो तेरह सो करोड रुपिया बांस की खेती के लिए लगाया है मैं वो ही हूँ कि दो पंक्तियां नेता जी ने कहा कि मैं देश बदलना चाहता हूं पकड़ लेना नेता जी ने कहा कि मैं देश बदलना चाहता हूं यह कहकर नेता जी थाइलेंड चले गए अगा अगा में नेता पर ही कि व्यंग पढ़ता हूं कि मैंने एक नेता जी से पूछा आप दिन राद देश को खाते हैं फिर भी खुद को गांधिवादी बताते हैं नेता जी बोले देखें जी हम तो शुरू से ही गांधी जी के इस सिद्धान तो पर चल रहे हैं उन्हों ने कहा था चर्खा चलाना सो चर्खा चला रहे हैं जुद अबी सुना है कि कमल हासन भी राजनेता बन गए हैं बिल्कुल कि बंदे के नाम में ही लगता है कि भाजपा से है कि हाँ यह तो है कमल हासन मैं कहता हूं कि कमल हासन बड़े सफलनेता बनेंगे क्योंकि इन्हें तो चार्ची 420 का भी अनुवव है तो केजरिवाल जी उनसे मिलने गए चार पंक्तिया देता हूं कि कमल हासन केजरिवाल से मिलने गए कमल हासन केजरिवाल से मिलने गए बोले हमें भी कुछ गुर सिखाईए बोले हमें भी कुछ गुर सिखाईए केजरिवाल बोले अपना तीन महा का एक्टिंग कोर्स है पहले बाहर चंदा जमा कराईए अच्छा है अगरवाल साथ बहुत सपने हैं आपके तमिल लाडू में जमने अगरवाल जी से कोई लपिट रहे हैं आप सप्रा जी बेठें नवाब जी बेठें लिए अच्छा में लिपट वाने के ल अपराद बोद हम सर्दारों को बहुत सम्मान करते हैं आपकी कोई और होता तो लपिटते हैं चलिए अगरवाल साहब कमिलाडू में बहुत सपना है आपका बीजेपी लाने का लेकिन जाडू लेकर केजरी वाल बाह पहुंच गए दिल्ली पर आपकी छाती पर खूब दाल मली है अब बचके रहना क्यों कमलासन बड़ा इस्टार है सत्ता की राहे मोड सकता है चौपाल वालो बड़ा इस्टार है सत्ता की राहे मोड सकता है सियासत में कई पठों को पीछे छोड सकता है और कमल जो तुम खिलाना चाहते हो भाजपा वालो कमल हासन कमल की पत्तियों को तोड सकता है बचके रहना तो मिलाडू तैयारी करना मेनच ज्यादा किरनी पड़ेगी आपको एक यह भाजपा शि मुंब़ेतने की पूरी तैया cabbage मेहतर पुरा में मेगाल Recogn ौ blender की लगता direction का चलेगा अभी यवी लगता आपको क्या है कर रहें skin कि आधि मेंहल मुंभ nieu कर देटे रहे इस यवी में सब को खुश कर देते हैं क्योंकि अब देखिए मैं मुंबई इसे हूं तो मुंबई की बात करता हूं अभी इसमें किसी का कोई कोई लपेटे में नहीं आएगा और मुंबई में हम सब लोग रहते हैं तो क्या यहाँ पे क्या-क्या चीजें देखने को जो मिलती है क्या-क्या परिशानिया है पड़ता हूं कि यहाँ भी गढधे वहाँ नहीं छूटा, नगरपालिका से कोई नहीं छूटा, कि मुंबई की सड़कों पे भीड है, इतनी पैदल भी चलने ही पाते। कि मुंबई की सड़कों पे भीड है इतनी पैदल भी चल नहीं पाते और कुट्टे भी भूल के अपना स्वाभाओ ऊपरनीचे दुम हीलाते ऐसे नहीं ऐसे हीलाते जगा कम है तो गाड़ी रुक जाए तो कहीं ठुक जाए तो वो गाड़ी रुख जाए तो वो कहीं ठुक जाए तो ठुकी जिसकी वहीं उसने कुटा नगरपाली का hari ज्या से कोई नहीं छूटा नगरपाली का से कोई नहीं छूटा आपने थोड़ी धिर पहले हो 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 की थी नदो मुझे कविता याद आगी कि मैं निर्व मोधी को फिर से मिस कर रहा हूं हूं ऐसा नहों तुझे मिस करने लगे तो अच्छी बात है वहां बुला लेगा वाकई ही रहा है अप सभी बात है पहले महिलाओं पर आर चड़ाता था अज पर PNB पर चड़ा किया है पिछले दिनों एक कन्या बड़े का विता देखिये हे नन मनसूर कर से बड़े लगें करें को म ऐस गड़े अड़े हाला कि अपना इतना व एतो नहीं दुगार क्यों किया रभी और तर कि अनुराग पांडी जी मेरे बड़े पुराने मित्र हैं बड़ा प्यार करते हैं मुझे यह नैनमतक को प्रिया प्रकाश नैनों को फिर से मदुशाला कर लें चल हम भी को इश्क का घूटाला कर लें तेरी शोखी के चक्कर में हमने अपनी शाख भी खो दी, तू PNB की साखाँ बंजा, ने बंजाओं नीरव मोदी. तू PNB की शाखाँ बंजाओं नीरव मोदी. आपकर आजने देखिये हम अपने प्रदेस के जनता का पूरा ख्याल लगते हैं जिस तर shouted से हमने प्रदेस में देखा कि आजकर लोग खासे मोटे तगले गोल मटोल होते जा रहे हैं तो उनकी सेहत का ख्याल लखने के लिए हमने सब्जियां महंगी की हमने दाल महंगी की चावल महंगे किये अब वो लोग थोड़ा से कम खा रहे हैं और काफी इस तवस्त हो रहे हैं लेकि चेदुलाल जी आपने क्या किया आपकी सरकार ने किया क्या आस्मा सर पे उठाने की ज़रूरत क्या थी है हमको अब और सथाने की ज़रूरत क्या थी है अपनी अयाशि आपने तोड़ी tailored कमी कर लेते तेल के दाम भडाने की ज़रूरत क्या थी आ या बड़ाय है और हुदी वह नीशपिन होषता है हैं जैसे अभी आप बात कर रहे थे हम अपने प्रदेह से बेखने में पूरा ख्याल लगते हैं अक्सर आप ने देखा होगा सुना होगा ये 12 के पहले जब कोई पता पूछता है तो लोग पूछते भाईया यह सड़क कहा जाती है और हमारे प्रदेश में 12 के बाद लोग आते हैं पूछते यहां सलक थी कहां चली गई अच्छा है यहां चेति लाल जी ने महंगाई की बाद की एक व्यंग देना चाहता हूं इस बात पर मैं बात पूरी कर दूँ क्योंकि आप लोग मैं जब काफी बोलते हूं मौका देते थे नहीं हो किसी को हम लोग मैं अपने प्रदेश में हमारी काम में तेजी होती है हम एक साथ सड़क और गढ़ों का ठेका पास करवाते हैं आगे आगे सड़क बनती पीछे जगढ़े भरवाते हैं ऐसे हैं अशेलिए बद्यप्रदेश के मुख्यमंतरी शड़कों की तु चेतुलाल जी महंगाई पे आपने बात के बड़ा ही मार्मिक व्यंग आपको सोफता हूँ, कि कल अखवार में खबर आई, कि एक महिला अपना एक वर्ष का बच्चा केवल 100 रुपे में बेचाई, यह सत्मे हुआ था सर बिहार में, कल अखवार में खबर आई, कि एक महिला एक वर्ष का बच्चा केवल 100 रुपे में बेचाई, चेतुलाल जी को हसी आई, बोले कहा है महंगाई, अरे बेवकुफो, यह देश तुमको महंगा दिखता है, जहां एक वर्ष का बच्चा केवल 100 रुपे में बिखता है, जहां एक वर्ष का बच्चा केवल 100 रुपे मे मैं भी पड़ूगा साप राजी और आखरी है कि मेहंगाई अब कस्ती जाती हर मेहां शिकंजा मेहंगाई अब कस्ती जाती हम यहां शिकंजा है और ले दे के कुछ बाल बचे हैं जिसको तेखो गंजा है और हाती साइकल जाडू वाले ये तो बाद में आएं हैं जिसने हजामत करी शुरू से वो तो के वल चलिए अंतिम दोर है पूरे भारत में स्वच भारत अभ्यान चल रहा है नेता बड़ी जोर सोर से जाड़ लगा बिल्कुल बिल्कुल एक मुक्तक और एक परोड़ी और मैं थोड़ा खड़ा होना चाहतो हो कर आगया है बिल्कुल प्रोग्रम लिए उन्हां प्रणाम करता ह स्वच भारत अभ्यान पर जितने इनत्त बड़े-बड़े काम कर रहे हैं उन्हें पहले क्या करना चाहिए सुमिझ जी मैं सुन लीजे चेतुलाल जी आप सुनिए और आप जैसे जितने नेता हैं इस देश में वो भी सुनें कि नेता जी नेता जी नेता आप लोग बिल्क करो और कूड़ा है भ्रस्टाचार का करकट है जूट का नेता जी पहले अपना दिल तो साफ तो करो नेता जी आईए पूरा एक ऐसा पैरोडी आप लोग जूमेंगे भी और आपको देश का दर्द भी महसूस होगा मेरे साथ गाएंगे सभी लोग खादी का मदारी हमें कसके न चाए कुरसी के पैरों से चिपक चिपक जाए कोई सिर्फ जुमलों में मंदिर बनाए कोई बस चुनावों में मंदिर बनाए कोई बस चुनावों में ही मंदिर को जाए अरे वाः वाः अरे बाबाबा, अरे बाबाबा, अरे बाबाबा, कहीं गाए और कहीं घोडे काशोर, राजनीती पूरी तटोल लेना चार साल की, कहीं गाए और कहीं घोडे काशोर, देश में मचा हुआ पकोडे काशोर, टेंक बेंक रेंक में घोटालों काशोर, अब इजबी वालो, टेंक बेंक रेंक में घोटालों का शोर, चोर से डरे हैं कोत वालों का शोर, गंगा के आचल में नालों का शोर, रोज बाबाओं के बाबालों का शोर, थोड़ा तेल, थोड़ा चारा, थोड़ी जेल, अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा, फिर से चौपाल तालिया मांगता हूँ कोई धाई लाख पे भी टेक्स को चुकाए, कोई अरब खरब ले विदेश भाग जाए अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा, संसद में राहुल की स्लीपिंग का शोर संसद में राहुल की स्लीपिंग का शोर, सरहद बे दुश्मन की चीटिंग का शोर, ATM के बाहर लंबी लाइन का शोर, बोलीवुड के गानों में वाइन का शोर यूपी में छाया सन्यासी का शोर दिल्ली में मफुलर की खासी का शोर आख जिसने मारी प्रिया छोरी का शोर जनता के पैसे की चोरी का सोर थोड़ा साल्ट, थोड़ा स्वीट, थोड़ा वाटर, थोड़ा नीट अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा, अरे वावावा कोई जनल डिब्बे में सीट नहीं पाए, कोई बुलट ट्रेन के भी सपने दिखाए कोई जनल डिवे में सीट नहीं पाए कोई बुलट ट्रेन के सपने दिखाए संसद में कोई तीस रुपए में खाए कोई बिना चावल के भूका मर जाए अरे वावावा वावा करना छोड़िये देश की आहा में अपनी आहा को महसुस करिये सभी नेताओं से आग रहे हैं देश को बनाईए जैहिन जैभारत अरे वावावावा ये बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इटावा से हमाई साथ है कभी गौरब चोहान बहुत बहुत दने बाद आप सभी का मुंबाई से नवनी धुलर पुणे से सुनील साहिल और लपेटे में जो लिए गए नेता वो हमारे सामने हैं थे रहेंगे हम भी यहीं हैं ये भी रहेंगे इनको ही जिताना है इनसे बस काम करवाना है चेतुलाल जी से भी बहुत बहुत चुक्रिया आप सभी का लपेटे में नेता जी चपाल एडिशन के लिए बहुत बहुत चुक्रिया